उत्तर प्रदेश के जनपद संभल के कलेक्ट्रेट सभागार बहजोई में जिलाधिकारी मनीष बंसल की अध्यक्षता में जनपद स्तर पर विनियमित क्षेत्रों में निवेश को बढ़ावा दिए जाने एवं निवेश में आ रही कठिनाइयों के समाधान हेतु निवेशकों के साथ बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में निवेशकों के साथ जनपद के विनियमित क्षेत्र के अंतर्गत इस अस्पताल, school, college, engineering college, medical college, विश्वविद्यालय एवं संस्थान आदि को लेकर निवेश से संबंधित विस्तार पूर्वक चर्चा की गई। जिलाधिकारी ने कहा कि जनपद में इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया जाए तथा विनियमित क्षेत्र को योजनाबद्ध तरीके से तैयार किया जाए। जिलाधिकारी ने जनपद में निवेशकर्ताओं के साथ एक इन्वेस्ट समिट कराने की योजना को लेकर भी चर्चा की। इस दौरान जिलाधिकारी ने निवेशकों से कहा कि उत्तर प्रदेश की इन्वेस्ट यूपी वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करें। जनपद के समस्त उप जिलाधिकारियों को निर्देशित करते हुए जिलाधिकारी मनीष बंसल ने कहा कि विनियमित क्षेत्र को ध्यान में रखते हुए ही नक्शों को पास किया जाए। विनियमित क्षेत्र के संबंध में प्रत्येक माह अपने स्तर से बैठक कराना सुनिश्चित करें तथा विनियमित क्षेत्र के अंतर्गत आने वाली आपत्तियों को संज्ञान में लेते हुए समय से ही उनका निस्तारण कराना सुनिश्चित करें। जिलाधिकारी ने गंगा एक्सप्रेस वे के महत्व को बताते हुए कहा कि इससे जनपद के लिए एक अच्छी कनेक्टिविटी होगी। दिल्ली या गंगा एक्सप्रेस से जुड़े अन्य जनपदों के साथ निवेशकों की आसानी से पहुँच बन सकेगी, जिससे वह अपने उत्पादों को अन्य जनपदों में आसानी से पहुँचा सकते हैं। जनपद में शिक्षा के क्षेत्र में बहुत अधिक स्कोप है तथा निवेशक शिक्षा के क्षेत्र में निवेश कर सकते हैं तथा जनपद में अधिक निवेश से बेहतर कॉलोनी विकसित हो सकती हैं। इस अवसर पर अपर जिलाधिकारी प्रदीप वर्मा, उप जिलाधिकारी संभल विनय कुमार मिश्रा, उप जिलाधिकारी चंदौसी आरपी सिंह, तहसीलदार गुन्नौर दीपक चौधरी, जिला सूचना अधिकारी ब्रजेश कुमार, माध्यमिक शिक्षा राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार, उत्तर प्रदेश शासन के प्रतिनिधि रामपाल सिंह एवं संजय शंखधर तथा अन्य निवेशक उपस्थित रहे।
हमारे YouTube चैनल पंचायत वार्ता को सब्सक्राइब करें। इसके साथ ही पंचायत वार्ता की नई अपडेट के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।